Hello everyone, I am Priyankkaa Gauur, welcome back to my channel Learning with Pace. तो आज का हमारा टॉपिक होगा थॉमस ओटवे के बारे में। टॉपिक को स्टार्ट करने से पहले मैं आपको इन्फॉर्म कर दूं कि आप मुझे इंस्टाग्राम अकाउंट पर फॉलो कर सकते हैं, मेरे साथ Telegram ग्रुप पर जुड़ सकते हैं, दोनों के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। चलिए आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं अबाउट थॉमस ओटवे। इनका लाइफ स्पैन रहा है 1652 टू 1685। ये एक इंग्लिश ड्रामेटिस्ट थे और रेस्टोरेशन पीरियड से ये बिलोंग करते थे and he is best known for his work Venice Preserved. Venice Preserved इनका सबसे ज़्यादा फेमस वर्क था एंड इसका एक सब टाइटल भी है, that is a plot discovered. जैसा कि मैं हमेशा कहती हूँ कि सब टाइटल याद रखने बहुत ज़रूरी हैं, नेसेसरी हैं और ये मैंडेटरी तब ज़्यादा हो जाते हैं जब हम किसी सक्सेसफुल प्ले की बात करते हैं। तो ये इनका सबसे ज़्यादा सक्सेसफुल प्ले रहा है वेनिस प्रिजर्व्ड और इसका सब टाइटल है अ प्लॉट डिस्कवर्ड। 1682 में इसे पब्लिश किया गया था। He left university without a degree. Thomas Otway जब ग्रेजुएशन कर रहे थे उन्होंने यूनिवर्सिटी को छोड़ दिया था और इन्होंने वहाँ से डिग्री नहीं ली थी, फिर ये वापस घर आ गए थे। थॉमस ओटवे जैसे ही लंदन आते हैं, he made an acquaintance with Aphra Behn, okay, and Aphra Behn offered a role to Thomas Otway. And what kind of role? The role was of an old king. तो एफ्रा बेन जो है अपने प्ले फोर्स्ड मैरिज के लिए एक रोल ऑफर करती हैं थॉमस ओटवे को और वो रोल होता है एक ओल्ड किंग का, ओके, और थॉमस ओटवे इस रोल को एक्सेप्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पर आपको क्या याद रखना है कि एफ्रा बेन का कौन सा प्ले है जिसमें थॉमस ओटवे ने ओल्ड किंग का रोल परफॉर्म किया है, तो वो प्ले है फोर्स्ड मैरिज। और फिर एक ये क्वेश्चन आ सकता है कि फोर्स्ड मैरिज का सब टाइटल क्या है, the jealous bridegroom. Okay, clear. तो एफ्रा बेन जब 1672 में थॉमस ओटवे को कास्ट करती है अपने इस प्ले के लिए, उस टाइम पर Thomas Otway gave such an abysmal performance due to due to some stage fright, क्योंकि थॉमस ओटवे को स्टेज से डर लगता है तो इसी वजह से ये बहुत ही बैड परफॉर्मेंस देते हैं और उसके बाद थॉमस ओटवे कभी भी स्टेज पर परफॉर्म करने नहीं जाते। जिस साल थॉमस ओटवे ने एफ्रा बेन के प्ले के लिए परफॉर्म किया था, उसी साल the same year Humphrey Otway passes away. But before that Humphrey Otway somewhere triggered Thomas Otway to abandon the thoughts of priesthood and to move to London to become playwright. Humphrey Otway कौन थे? इनके फादर थे। तो हम्फ्री ओटवे ने थॉमस ओटवे को ये कहा कि तुम लंदन जाओ और प्ले राइट बन जाओ वहां जाकर।
थॉमस ओटवे इसी वजह से लंदन चले गए एंड ये एलिजाबेथ बैरी के प्यार में पड़ गए। लेकिन एक चीज़ और याद रखना, हम्फ्री ओटवे के पास जितनी फॉर्चून थी, जितना पैसा था, वो इन्होंने अपने बेटे के नाम बिल्कुल भी नहीं किया। मतलब उसका एक परसेंट भी इन्होंने अपने बेटे को नहीं दिया। Instead he donated all his money and fortune to Thomas Otway's step mother and his half sister. तो इस वजह से थॉमस ओटवे की जो ज़िंदगी थी वो ज़्यादातर गरीबी में निकली। तो अब थॉमस ओटवे जो थे वो लंदन आ जाते हैं, लेकिन इनके पास पैसे तो होते नहीं हैं, तो फिर इनका गुजारा कैसे चलता है? देखिए, इनको ना जॉन विलमोट पैट्रनाइज किया करते थे। जॉन विलमोट, जॉन विलमोट कौन थे? जॉन विलमोट इनके कंटेम्प्ररी थे एंड एंड्रू मार्वेल इनको प्रेज किया करते थे। इनफैक्ट एंड्रू मार्वेल ने ये कहा था, John Wilmot is the best English satirist. Okay, तो जॉन विलमोट जो थे वो थॉमस ओटवे को पैट्रनाइज किया करते थे। लेकिन ये जो रिलेशन था John Wilmot and Thomas Otway के बीच में, it soon fell apart. ये बहुत जल्दी टूट भी गया था। रीज़न क्या था? क्योंकि थॉमस ओटवे एलिजाबेथ बैरी के प्यार में पड़ गए थे and Elizabeth Barry John Wilmot की मिस्ट्रेस थी। तो जैसे ही जॉन विलमोट को ये पता चला कि ये इनकी मिस्ट्रेस के साथ प्यार में पड़ गए हैं, तो इनके बीच में जो रिलेशन था पैट्रनाइज का वो टूट गया था। तो अब फिर से थॉमस ओटवे गरीबी की तरफ जा चुके थे। फिर बाद में इनके पास कोई चारा तो नहीं था, तो इन्होंने क्या किया, ये रेजिमेंट में चले गए, इंग्लिश ट्रूप्स जिन्हें हम बोलते हैं। तो जब ये, अ, रेजिमेंट में जाते हैं, इनको कमीशन मिलता है through Charles Earl of Plymouth. Earl of Plymouth कौन थे ये? Charles Earl of Plymouth was an illegitimate son of Charles two. ये इलेजिटिमेट सन थे चार्ल्स टू के। लेकिन यहाँ पर भी होता ये है कि इंग्लिश ट्रूप्स को 1679 में डिसबैंड कर दिया जाता है, जिस वजह से फिर से थॉमस ओटवे को अपने घर वापस आना पड़ता है खाली हाथ, वो भी क्योंकि 1679 में इंग्लिश ट्रूप्स को बैन कर दिया था एंड इस वजह से हर एक सोल्जर के पास घर जाने के अलावा कोई और ऑप्शन बचा नहीं था। And Thomas Otway again fell into poverty, क्योंकि कमीशंस तो आना बंद हो गया था। तो जब थॉमस ओटवे लंदन आते हैं दोबारा से, तो ऐसा कहा जाता है कि उस टाइम पर 1680 में एक वर्क जो है वो एनोनिमसली पब्लिश हुआ था। उस वर्क का नाम है sessions of the poet. Okay, तो ऐसा कहा जाता है कि थॉमस ओटवे ये मानते थे कि ये वर्क एल्काना सेटल ने लिखा है और इस वर्क में सेशंस ऑफ the poet में थॉमस ओटवे की लाइफ के बारे में बताया है कि किस तरीके से इन्होंने स्ट्रगल किया है पॉवर्टी में, गरीबी में। Now apparently Thomas Otway ceased to struggle against his poverty and misfortunes as well. और एक टाइम ऐसा आता है कि थॉमस ओटवे के पास बिल्कुल भी पैसे नहीं होते, तो उस टाइम पर he wanted to make money only, and in attempt to make money he tutored the son of famed restoration actress Nell Gwyn. ठीक है, ये क्या करते हैं, पैसा बनाने के लिए ट्यूशन स्टार्ट कर देते हैं। और नेल ग्विन, नेल ग्विन कौन थी? एक रेस्टोरेशन एक्ट्रेस थी और बहुत फेमस एंड फाइन एक्ट्रेस थी ये। उनके बेटे को ये पढ़ाना शुरू कर देते हैं। नेल ग्विन के बारे में सैमुअल पीप्स कहा करते थे कि ये बहुत फाइन एक्ट्रेस है और इन्हें बहुत प्रेज किया करते थे। इनफैक्ट सैमुअल पीप्स ने नेल ग्विन को कहा है प्रिटी विटी नेल, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा सुंदर थी और बहुत फाइन एक्ट्रेस थी and she was very much intellectual as well. अब आगे आपको नाम याद रखना है थॉमस बैटरटन का। जैसे एलिजाबेथ बैरी के बारे में हमने बात की कि वो ज़्यादातर उन्होंने थॉमस ओटवे के वर्क में लीडिंग फीमेल एक्ट्रेस का रोल किया है, ऐसे ही थॉमस बैटरटन ने ओटवे के ज़्यादातर वर्क्स में लीडिंग मेल एक्टर का रोल प्ले किया है, तो इसीलिए आपको इनका नाम याद रखना है। नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। अब हम थॉमस ओटवे के वर्क्स की बात करते हैं। इनका पहला वर्क था एल्सीबाइड्स। एल्सीबाइड्स एक राइमिंग ट्रेजेडी थी एंड इसे हीरोइक वर्स में लिखा गया था। इसको प्रोड्यूस किया गया 1675 में। इसमें एक कैरेक्टर है ड्रैक्सिला, जो कि लीडिंग रोल है, और ये फीमेल लीडिंग रोल किसने प्ले किया है? एलिजाबेथ बैरी ने। अब अगर हम एल्सीबाइड्स के थीम की बात करें तो इसका थीम है war, power struggle in the Middle East, military supremacy, honour, betrayal, age discrimination etcetera. इस तरीके का थीम इसके अंदर है। अगर हम इसकी स्टोरी की बात करें एल्सीबाइड्स की, तो इस स्टोरी में एल्सीबाइड्स नाम का एक जनरल होता है। तो एल्सीबाइड्स क्या करता है कि वो किंग ऑफ स्पार्टा एंड उसकी वाइफ को इस चीज़ के लिए मना लेता है कि उसे मिलिट्री कैंपेन का लीडर बना दिया जाए। बट उस टाइम पर military campaign was led by a person named Tissaphernes. तो मिलिट्री कैंपेन को ऑलरेडी टिसाफेरेंस लीड कर रहे थे, लेकिन दूसरी तरफ Alcibiades king of Sparta and उनकी वाइफ को इस चीज़ के लिए मना लेता है कि टिसाफेरेंस को हटा दिया जाए और मिलिट्री कैंपेन का लीडर एल्सीबाइड्स को बना दिया जाए। तो किंग ऑफ स्पार्टा और जो उनकी वाइफ है वो इस चीज़ के लिए मान जाते हैं।
और टीसाफेरेंस को उनकी जॉब से हटा दिया जाता है और उनकी जगह पर एल्सीबाइड्स को लेकर आया जाता है। टीसाफेरेंस को इस बात पर गुस्सा आता है कि उसे डिमोट कर दिया गया है, उसकी जगह पर रिप्लेस करके किसी और को मिलिट्री कैंपेन का लीडर बनाया गया। तो टीसाफेरेंस क्या करता है कि वो एक प्लॉट तैयार करता है ताकि वो एल्सीबाइड से रिवेंज ले सके। टीसाफेरेंस को एक सीक्रेट पता होता है कि क्वीन ऑफ स्पार्टा का अफेयर चल रहा है एल्सीबाइड्स के साथ। तो इस चीज़ का एडवांटेज टीसाफेरेंस उठाता है और वो सोचता है कि इस चीज़ को वो सबके सामने रिवील कर देगा इनके अफेयर को, और इससे queen of Sparta and Alcibiades का डाउनफॉल हो जाएगा। लेकिन आयरनी लास्ट में ये होती है कि जो टीसाफेरेंस ने प्लॉट तैयार किया होता है वो प्लॉट बिल्कुल फेल हो जाता है एंड इस वर्क में जितने भी कैरेक्टर्स हैं, कुछ कैरेक्टर्स का मर्डर हो जाता है, कुछ कैरेक्टर्स इम्प्रीजन हो जाते हैं उनके एक्शंस के लिए। तो इस तरीके का ये वर्क है। चलिए नेक्स्ट स्लाइड पर चलते हैं। नेक्स्ट थॉमस ओटवे ने एक राइम्ड ट्रेजेडी फिर से लिखी बट विद ग्रेट इम्प्रूवमेंट, और उस ट्रेजेडी का नाम था Don Carlos Prince of Spain. ये वर्क इन्होंने अडेप्ट किया था, मतलब इस वर्क का मेन सोर्स था एक फ्रेंच नोवेल से। तो एक राइटर थे Cesar Wichard Abbe de Saint Real, ये पूरा नाम है, ओके, तो हम इनको सेजर विशार्ड करके बोलेंगे। तो सेजर विशार्ड जो थे, इन्होंने 1672 में डॉन कार्लोस करके एक हिस्टोरिकल नोवेला लिखा था और इसी वर्क से इंस्पायर होकर थॉमस ओटवे ने Don Carlos Prince of Spain लिखा था। ओके, एक और चीज याद रखना, जब सेजर विशार्ड ने 1672 में डॉन कार्लोस लिखा, इससे एक तो थॉमस ओटवे इंस्पायर होकर इन्होंने, अ, हिस्टोरिकल नॉवेल लिखा डॉन कार्लोस करके with the same name, and साथ ही साथ Friedrich Schiller who also drew his tragedy of Don Carlos. That means कि फ्राइडरिक शिलर ने भी सेजर विशार्ड से इंस्पायर होकर ट्रेजेडी लिखी with the same name Don Carlos. तो ये कह सकते हो कि तीनों के वर्क का नाम था डॉन कार्लोस, बट ये एक चीज़ याद रखना कि सेजर विशार्ड ने सबसे पहले ये वर्क लिखा था 1672 में, फिर इनसे इंस्पायर होकर थॉमस ओटवे ने भी सेम नाम से वर्क लिख डाला और इसी से सेजर विशार्ड के वर्क से इंस्पायर होकर फ्राइडरिक शिलर ने भी अपना वर्क, अपनी ट्रेजेडी लिख डाली with the same name Don Carlos.
तो डॉन कैर्लोस एक्चुअल में कौन थे, थोड़ी सी एक बार हिस्ट्री जान लेते हैं। ओके, डॉन कैर्लोस को प्रिंस ऑफ एस्टोरियंस के नाम से भी जाना जाता है और ये king Philip two of the Spain के एल्डेस्ट सन थे। तो आप कह सकते हो कि, अ, किंग फिलिप टू के बाद अगर किसी को स्पेन की थ्रोन मिलती तो वो डॉन कैर्लोस को मिलती। लेकिन Don Carlos mentally and physically unstable थे और इनको बहुत अजीब तरीके की चीज़ें पसंद थी, जैसे कि दूसरे इंसान को या किसी एनिमल को परेशान करना, ये बहुत, अ, मतलब इन, इनको एंटरटेन लगता था ये सब। जैसे कि ऐसा कहा जाता है he use to love harm others like roasting alive animals. मतलब ये, अ, जो एनिमल्स होते थे, जो अलाइव एनिमल होते थे, उन्हें जिंदा जला दिया करते थे, उन्हें रोस्ट किया करते थे एंड ऐसी अदर चीज़ें जो इनको दूसरों को तंग करने में मज़ा आता था। तो ये थी डॉन कैर्लोस की रियल लाइफ की स्टोरी। और थॉमस ओटवे क्या प्रेजेंट करते हैं अपने वर्क में, यहाँ पर ये Don Carlos and king Philip two, अ, जो स्पेन के किंग थे, उन दोनों के बीच में राइवलरी दिखाते हैं एंड सेक्सुअल राइवलरी भी दिखाते हैं, क्योंकि दोनों फादर एंड सन किंग की न्यू वाइफ इसाबेल से प्यार करते हैं। तो इन दोनों के बीच में एक राइवलरी शो की जाती है इस वर्क में और ये वर्क बहुत ज़्यादा सक्सेस भी हुआ था। चलिए नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। थॉमस ओटवे ने डॉन कैर्लोस के बाद टू अडेप्टेशन की फ्रॉम फ्रेंच राइटर। एक तो इन्होंने लिखा टाइटस ऑफ बेरेनिस और दूसरा इन्होंने लिखा Cheats of Scapin. Titus and Berenice इन्होंने लिया था फ्रेंच राइटर रेसीन के वर्क से, और रेसीन ने कौन सा वर्क लिखा हुआ था, बेरेनिस। तो इन्होंने इस वर्क से टाइटस एंड बेरेनिस लिखा, इस वर्क को अडेप्ट करके। चीट्स ऑफ स्कैपिन इन्होंने कब लिखा, जब इन्होंने मोलियर का वर्क पढ़ा फॉरबरीज डे स्कैपिन, तो इस वर्क से इन्होंने अडेप्ट करके अपना वर्क लिखा चीट्स ऑफ स्कैपिन। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है कि ये दोनों वर्क किस किस राइटर से इन्होंने अडेप्ट किए। ओके, दोनों ही वर्क इन्होंने रोचेस्टर को डेडिकेट किए थे और ये दोनों work Titus and Berenice, second one is Cheats of Scapin, ये एक ही साथ परफॉर्म भी किए गए थे स्टेज पर। टाइटस एंड बेरेनिस एक, अ, लव स्टोरी है, इसमें लव ट्रायंगल दिखाया गया है कि टाइटस एंड बेरेनिस एक दूसरे से प्यार करते हैं, लेकिन जो टाइटस का एक फ्रेंड है एंटियोकस, वो भी बेरेनिस से प्यार करता है। बट एट द एंड होता क्या है कि तीनों एक दूसरे से नहीं मिलते हैं, सब अपने अपने रास्ते चले जाते हैं। They all three go their own ways, their separate ways. तो इस तरीके की कुछ स्टोरी है। आपको स्टोरी याद नहीं रखनी है, बस आप ये याद रखना कि इन्होंने ये वर्क, जो दोनों वर्क हैं, ये किस फ्रेंच राइटर से अडेप्ट किए थे। ओके, थॉमस ओटवे ने 1678 में एक ओरिजिनल कॉमेडी प्रोड्यूस की फ्रेंडशिप इन फैशन, जो बहुत ज़्यादा इनका सक्सेसफुल वर्क रहा। फिर इसके बाद इन्होंने हिस्टोरिकल नॉवेल लिखा the history and fall of Caius Marius. ठीक है, ये जो वर्क था, this work was indebted to Shakespeare's tragedy Romeo and Juliet. ये वर्क इन्होंने शेक्सपियर की ट्रेजेडी रोमियो एंड जूलियट से लिया। रोमियो एंड जूलियट की अगर हम बात कर रहे हैं तो जाहिर सी बात है थॉमस ओटवे ने भी इस प्ले में रोमियो एंड जूलियट का रोल किसी न किसी को दिया होगा, बिल्कुल दिया है। तो देखिए इसमें क्या होता है कि दो किंग होते हैं, एक तो केयुस मारियस खुद हो गए और दूसरा किंग है Metellus, M E double T E double L U S, Metellus, ऐसे करके कुछ, अ, कुछ इनकी स्पेलिंग है। तो, अ, I think यहाँ पर डबल टी नहीं है, सिंगल टी है, एक second, M E T E double L U S, okay. तो दो किंग हो गए, एक तो मेटेलस और एक केयुस मारियस। केयुस मारियस का जो, अ, अ, सन होता है उसका नाम होता है केयुस मारियस जूनियर, ठीक है। और मेटेलस की एक डॉटर होती है जिसका नाम होता है लवीनिया। तो लवीनिया यहाँ पर जूलियट होती है एंड केयुस मारियस जूनियर यहाँ पर रोमियो का रोल प्ले कर रहे होते हैं। और इस वर्क में थॉमस ओटवे इन दोनों फादर की, अ, फादर के बारे में बताता है कि किस तरीके से ये दोनों फादर कितने क्रूएल, कितने वॉयलेंट हैं and they both are trying to destroy their biological and political families. तो कुछ इस तरीके का वर्क है कि फादर की क्रूएलिटी दिखाई है और बच्चों में रोमियो एंड जूलियट वाला रोमांस दिखाया है। फिर इसके बाद थॉमस ओटवे ने एक ग्लूमी टाइप की ऑटोबायोग्राफिकल पोअम को पब्लिश किया और उस पोअम का नाम था the poet's complaint of his muse in 1680। अब यहाँ पर एक चीज़ याद रखना कि 1680 में हुआ ये था कि थॉमस ओटवे रेजिमेंट से जब वापस आए घर पर, क्योंकि हमने पढ़ा था कि रेजिमेंट में, अ, हुआ ये था कि इंग्लिश ट्रूप्स को डिसबैंड कर दिया था and all the soldiers left with no option other than returning to their homes और देयर कंट्री साइड्स। तो इसी वजह से थॉमस ओटवे भी लंदन आ गए थे। और उस टाइम पर जब ये लंदन आए थे तो इनके हाथ में कुछ भी नहीं था, ना पैसे थे ना कुछ था। He was again, uh, struggling with his poverty. तो इनके ऊपर एक सटायर लिखा गया, a session of the poets, 1680 में उसे पब्लिश किया गया। तो वर्क का नाम याद रखना, a session of the poets, ये एनोनिमसली पब्लिश हुआ था। इसके बारे में अभी हमने कुछ पिछली स्लाइड में भी बात की थी। तो जब ये एनोनिमसली वर्क पब्लिश हुआ, ओटवे को ये लगा कि ये वर्क जो है एल्काना सेटल ने लिखा है। ओटवे एक स्टोंच टोरी थे, टोरी पार्टी से बिलोंग करते थे। On the other hand Elkanah Settle Whig party से बिलोंग करते थे।
तो जब ओटवे को ये लगा कि ये 1680 में जो एनोनिमसली वर्क पब्लिश हुआ है a session of the poets, ये एल्काना सेटल ने लिखा है और एल्काना सेटल ने इस वर्क में थॉमस ओटवे पर सटायर किया है, तो इसका रिप्लाई थॉमस ओटवे ने पैम्फलेट्स के थ्रू दिया। तो थॉमस ओटवे ने 1682, 1682 एंड 1683 में पैम्फलेट्स निकाले और दोनों ही पैम्फलेट में इन्होंने, थॉमस ओटवे ने दोनों ही पैम्फलेट में एल्काना सेटल को चैलेंज किया टू अ ड्यूअल, और थॉमस ओटवे ने इन पैम्फलेट में एल्काना सेटल को, अ, सटायर किया। एक चीज और याद रखना, इसी टाइम पर 1682 में थॉमस शैडवेल ने भी एक सटायर वर्क लिखा जिसमें थॉमस शैडवेल ने एल्काना सेटल को मॉक किया। उस वर्क का नाम क्या है? The Tory poets. लेकिन हम यहाँ पर शैडवेल की बात क्यों कर रहे हैं? क्यों? क्योंकि जब थॉमस शैडवेल ने ये सटायरिकल वर्क लिखा 1682 में द टोरी पोइट्स, ये इन्होंने ओटवे की हेल्प से भी लिखा था। ओटवे ने इस वर्क में कंट्रीब्यूट किया था, तो इसीलिए हमने यहाँ पर इस वर्क की बात की। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है। तो देखिए क्या हुआ कि पहले एल्काना सेटल ने ओटवे पर, अ, सटायर लिखा a session of the poets, फिर इसका जवाब ओटवे ने पैम्फलेट के थ्रू दिया एंड शैडवेल के साथ मिलकर एक वर्क लिखा द टोरी पोइट्स 1682 में, और उसमें एल्काना सेटल को थॉमस शैडवेल एंड ओटवे ने दोनों ने मिलकर एल्काना सेटल को मॉक किया द टोरी पोइट्स में 1682 में। ठीक है, चलिए अब नेक्स्ट स्लाइड पर चलते हैं। फिर आगे थॉमस ओटवे 1680 में द ऑर्फन लिखते हैं। द ऑर्फन का एक सबटाइटल है द अनहैप्पी मैरिज। ठीक है, ये एक ब्लैंक वर्स में लिखा गया वर्क है, डोमेस्टिक ट्रेजेडी है। और जैसा कि हमने बात की है कि थॉमस ओटवे के ज़्यादातर वर्क में Elizabeth Barry and Thomas Betterton ने लीडिंग रोल प्ले किया है, तो जब द ऑर्फन या फिर इसका जो सबटाइटल है द अनहैप्पी मैरिज, इसको स्टेज पर परफॉर्म किया गया था, तो उस टाइम पर मोनिमिया का कैरेक्टर प्ले किया था एलिजाबेथ बैरी ने एंड कैस्टेलियो का रोल प्ले किया था, लाइक रोल परफॉर्म किया था थॉमस बेटरटन ने। अगर हम इसकी स्टोरी की बात करें, द ऑर्फन और द अनहैप्पी मैरिज, इसकी स्टोरी किस तरीके की है आइए वो जानते हैं। तो मैं आपको हल्का सा सिनॉप्सिस बता देती हूँ। एक अकेस्टो नाम का नोबलमैन रिटायर्ड पर्सन होता है जो अभी अभी हाल फिलहाल कोर्ट से रिटायर हुआ है। तो मैं यहाँ पर नाम लिख देती हूँ अकेस्टो, A C A S T O. इसके दो बेटे होते हैं, एक बेटा होता है कैस्टिलियो और दूसरा बेटा होता है Polydore, P O L Y D O R E, Polydore. ठीक है, तो पोलीडोर और कैस्टिलियो दोनों ब्रदर होते हैं, लेकिन ये दोनों होते ट्विन ब्रदर हैं, लेकिन पहले कैस्टिलियो पैदा होता है और फिर बाद में पोलीडोर पैदा होता है।
तो अकेस्टो जो है वो ये चाहता है कि पोलिडोर और कैस्टिलियो दोनों अच्छा लिखें, अच्छा पढ़ें, आर्ट के बारे में जानें, पॉलिटिक्स के बारे में जानें और घर पर रहें आराम से और नॉलेजेबल पर्सन बने। और एकेस्टो चाहते हैं कि ये दोनों भाई औरतों की कंपनी से दूर रहें। लेकिन होता ये है कि कैस्टिलियो एंड पोलिडोर दोनों भाइयों को एक लड़की पसंद आ जाती है जिसका नाम होता है मोनीमिया। तो दोनों ही मोनीमिया से शादी करना चाहते हैं, लेकिन कैस्टिलियो कहता है कि वो फर्स्ट बोर्न ट्विन है, तो इसीलिए कैस्टिलियो कहता है कि उसका सबसे पहले मोनीमिया पर हक बनता है। तो कैस्टिलियो मोनीमिया से सीक्रेटली शादी कर लेता है और यहाँ पर मोनीमिया एंड कैस्टिलियो जब सीक्रेटली शादी कर लेते हैं तो ये अपनी वेडिंग नाइट के बारे में बात करते हैं कि ये वेडिंग नाइट पर किस तरीके से सीक्रेटली मिलेंगे। तो यहाँ पर कैस्टिलियो कहता है कि ये वेडिंग नाइट पर जब उसके रूम में आएगा तो ये एक सिग्नल देकर आएगा। तो वो सिग्नल क्या था? एक लाइन थी, जैसे कि मैं अभी बता रही हूँ, three soft strokes on the chamber door. तो कैस्टिलियो ने कहा कि ये, ये सिग्नल देकर रूम में आएगा। और कैस्टिलियो ने कहा जब भी मैं ये लाइन बोलूँगा three soft strokes on the chamber door, तो तुम समझ लेना कि मैं कैस्टिलियो हूँ और मुझे अंदर आने के लिए अलाउ कर देना। लेकिन जब ये बात, अ, जब ये दोनों मोनीमिया एंड कैस्टिलियो सीक्रेटली इसके बारे में बात कर रहे होते हैं कि ये किस तरीके से वेडिंग नाइट पर मिलेंगे, ये बात पोलिडोर सुन लेता है और पोलिडोर सोचता है कि क्यों ना वेडिंग नाइट पर मैं इस सिग्नल को यूज़ करके एज अ कैस्टिलियो बनकर मोनीमिया के साथ मैं पूरी रात बिताऊं। तो यहाँ पर ऐसा ही होता है कि पोलिडोर जो है वो यही सिग्नल देकर वेडिंग नाइट में मोनीमिया के रूम में चला जाता है। तो जब मोनीमिया के रूम में ये चला जाता है तो मोनीमिया इसको कैस्टिलियो समझती है, लेकिन जब रियलिटी में कैस्टिलियो आता है, जब कैस्टिलियो इस वेडिंग नाइट में जब ये सिग्नल यूज़ करता है तो इसे पोलिडोर समझकर अंदर जाने की अनुमति नहीं, नहीं दी जाती। लेकिन अगली सुबह सबको सच पता चल जाता है कि जो अंदर वेडिंग नाइट के रूम में, अ, जो अंदर गया था वो कैस्टिलियो नहीं बोल-, बल्कि पोलिडोर था। तो जब इस बात का पता चलता है सबको तो कैस्टिलियो एंड पोलिडोर दोनों भाइयों में लड़ाई होने लगती है और कैस्टिलियो की सोर्ड से पोलिडोर मर जाता है और बाद में कैस्टिलियो खुद को स्टैब कर लेता है और मोनीमिया को अपने ऊपर इस चीज़ को लेकर, अ, एक घृणा आती है कि वो पूरी रात जो है वो कैस्टिलियो के साथ नहीं बल्कि पोलिडोर के साथ थी, तो इसी वजह से मोनीमिया अपने आप को पॉइजन, अ, कर लेती है, मतलब पॉइजन वो ले लेती है और वो भी मर जाती है। तो इस तरीके का कुछ ये प्लॉट है।
अब हम नेक्स्ट स्लाइड पर चलते हैं। 1681 में थॉमस ओटवे ने एक कॉमेडी लिखी the soldier's fortune, and this work is kind of probably drawn from his own military experience. इसमें इन्होंने अपने मिलिट्री एक्सपीरियंस की बात की और इसमें आपको दो कैरेक्टर के नाम याद रखने हैं, एक तो लवर और एक बिलवेड। लवर का नाम है ब्यूगोर्ड, मैं स्पेलिंग लिख देती हूँ, B E A U G U A R D, Beauguard. और इसी की गर्लफ्रेंड होती है, लवर होती है, जिसका नाम होता है Clarinda, C L A R I N D A. तो ये नाम आपको याद रखने हैं। फिर इन्होंने 1682 में वेनिस प्रिजर्व्ड लिखी, जिसका एक और सबटाइटल है द प्लॉट डिस्कवर्ड। बहुत ज़्यादा ये फेमस हुआ वर्क और इनफैक्ट इसी वर्क की वजह से थॉमस ओटवे का नाम जाना जाता है। इसमें इन्होंने पॉपिश प्लॉट के बारे में बात की। पॉपिश प्लॉट के बारे में आप जानते ही होंगे, हम ऑलरेडी इसके बारे में डिस्कस कर चुके हैं एक डिटेल्ड वीडियो में। आपने नहीं देखी है तो आप प्लीज़ जाकर ज़रूर देख लेना, आपको प्लेलिस्ट में मिल जाएगी। फिर इनका एक लास्ट वर्क आया, क्वाइट ऑब्सक्योर वर्क था ये, द एथिस्ट इन 1684, और इसके बाद 1685 में थॉमस ओटवे की डेथ हो गई थी। द एथिस्ट जो ये इनका वर्क था ना, इसको कुछ लोग तो ब्रिलियंट एक्सपेरिमेंट मानते थे, कुछ लोग मानते थे ये बहुत वीक वर्क इन्होंने लिखा है, तो लोगों ने अपने परसेप्शन के हिसाब से इसको समझा था। अब नेक्स्ट स्लाइड पर चलते हैं। He died at the age of 33 due to choke. देखिए हुआ ये था, जैसे कि हमने ये तो पढ़ लिया कि इनकी जो पूरी ज़िंदगी थी थॉमस ओटवे की वो गरीबी में बीती थी, पॉवर्टी में बीती थी। तो एक टाइम पर ऐसा हुआ कि इनके पास एक वक्त की रोटी खाने के भी पैसे नहीं थे, ये एक स्लाइस ऑफ ब्रेड भी नहीं, अ, खरीद सकते थे खुद के पैसे से, इनके पास कुछ था ही नहीं। तो एट द एंड हुआ ये कि जब इन्होंने द एथिस्ट लिखी, इसके बाद ये भीख मांगना इन्होंने शुरू कर दिया था। और ऐसा कहा जाता है कि जब ये बैगिंग कर रहे थे एक ब्रेड के लिए, तो उस टाइम पर किसी आते जाते इंसान ने इनको कुछ गिनी दे दी थी ताकि ये कुछ ब्रेड खरीद पाएँ और खा पाएँ। तो जैसे ही इन्होंने वो गिनी ली, जैसे इनको वो गिनी बैगिंग में मिली थी, ये फटाफट से बेकर की शॉप पर गए और इन्होंने ब्रेड खरीदा। और इनको इतनी भूख लगी हुई थी कि इन्होंने जल्दी जल्दी में वो ब्रेड खाया और वो ब्रेड इनके गले में चोक हो गया था, तो उस वजह से इनकी डेथ हो गई थी। तो, अ, जो इनकी डेथ हुई किस तरीके से हुई, किस तरीके की इनकी ज़िंदगी थी और इनकी, इन्होंने किस, किस तरीके से पॉवर्टी एंड मिसफॉर्चून के साथ स्ट्रगल किया अपनी पूरी लाइफ में, ये सब आपको लाइफ्स ऑफ द पोइट्स में जानने को मिलेगा। लाइफ्स ऑफ द पोइट, अ, जो है ये वर्क है थियोफिलस सीबर का, जो कि कॉले सीबर के, अ, सन है।
थियोफिलस सेबर का जो ये वर्क है लाइव्स ऑफ the poets, इसका जो पूरा टाइटल है वो है lives of the poets of the Great Britain and the Ireland, ठीक है। एंड आपको इसमें याद ये रखना है कि थियोफिलस सेबर ने इसमें थॉमस ओटवे की सफरिंग के बारे में बताया है, इनके मिसफॉर्चून के बारे में बताया है, तो इनकी ट्रेजिक डेथ के बारे में बताया है। हालांकि इन्होंने इसमें बहुत सारे पोइट्स को इंक्लूड किया है, जिसमें से थॉमस ओटवे की लाइफ के बारे में भी थियोफिलस सेबर ने बताया है। यहाँ पर हमारा थॉमस ओटवे का जो पूरा टॉपिक था वो कंप्लीट होता है। आप मुझे इंस्टाग्राम अकाउंट पर फॉलो कीजिएगा, मेरे साथ Telegram Group पर जुड़ना बिल्कुल मत भूलिएगा। आपको इन दोनों के लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मिल जाएंगे, फर्स्ट कमेंट सेक्शन में भी मिल जाएंगे एंड एंड स्क्रीन में भी मैं इन दोनों के लिंक दे दूंगी, क्योंकि मैं इंस्टाग्राम अकाउंट पर फ्रीक्वेंटली क्वेश्चन आंसर सेशन करती रहती हूँ, तो मुझे आप अपने क्वेरीज या डाउट्स पूछ सकते हैं और डायरेक्टली मुझे डीएम भी कर सकते हैं। Okay, So this side Priyankkaa Gauur, I wish you all the best. Keep learning. Thank you so much for watching this video.